omshanti. 6 दिसंबर की ईश्वर में आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा में कहते हैं कि जिस तरीके से हम किसी की बुराई या अपने अंदर की बुराई को अगर हम उसको दुश्मन मान लें तो उससे मुक्त होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर उसको हम दोस्त मान लें, शिक्षा देने वाला, तो हमारा एटीट्यूड या हमारी वृत्ति उसके प्रति चेंज होती है और हम खुशी खुशी मुक्त हो जाते हैं। तो आज के वरदान में परमात्मा कहते हैं, माया को दुश्मन के बजाय पाठ पढ़ाने वाली सहयोगी समझ एक रस रहने वाले मायाजीत भवा। सहयोगी समझ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है शब्द। माया आती है आपको पाठ पढ़ाने के लिए, चाहे वो हमारे अंदर से आई हो, हमारे अंदर के जो विकार हैं, चाहे वो किसी और की तरफ से उसकी माया हमारे अगेंस्ट आ रही हो। इसलिए घबराओ नहीं, पाठ पढ़ लो कि रिएक्ट कैसे करना है, बिहेव कैसे करना है, या अपने अंदर कौन से ट्रिगर पॉइंट्स हैं जो बटन दब जाते हैं तो हमारे अंदर वो हलचल हो जाती है, तो उनको पॉइंट्स को समझना। कभी सहनशील का पाठ, कभी शांत स्वरूप बनने का पाठ पक्का कराने के लिए ही माया आती है। कहीं पे हमें सहनशीलता दिखानी पड़ती है, अगर कोई ऐसी बातें कर रहा हो जो कि हमें ठीक ना लग रही हो, उचित ना लग रही हो, तो हमें सहनशील का पाठ, कभी शांत स्वरूप बनने का पाठ पक्का कराने के लिए ही माया आती है। हमारे अंदर बहुत उत्तेजना आ रही हो, हमारे अंदर रोब की भावना पैदा हो रही हो, तो उस समय हमें शांत स्वरूप रहना है। इसलिए माया को दुश्मन के बजाय अपना सहयोगी समझो तो घबराहट में हार नहीं खाएंगे। इसलिए माया को दुश्मन के बजाय अपना सहयोगी समझो, अपना सहयोगी समझो तो घबराहट में हार नहीं खाएंगे। पाठ पक्का करके अंगद के समान अचल बन जाएंगे। तो हार तो हम तब खाते हैं जब हमें अचानक कोई चीज़ के बारे में पता ना हो, एक्सपीरियंस ना हो और हम उसको फेस कर रहे हों। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि आपको जब मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि माया तो आपके अंदर से आ सकती है या माया किसी और के अंदर से आपके प्रति आ सकती है, तो इसलिए घबराओ मत, उसको एक पाठ समझ लो अपने लिए। पाठ पक्का करके अंगद के समान अचल बन जाएंगे। कभी भी कमज़ोर बन माया का आह्वान नहीं करो तो वह विदाई ले लेगी। ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, ये किसने कर दिया, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, मैंने तो ये नहीं सोचा था, उसका ऐसा रिएक्शन आएगा मेरे को पता नहीं था। ये चीज़ नहीं। पाठ सीख लो, साक्षी होकर के देखो, पाठ सीखो, क्यों हुआ ये, उस पर फोकस करो और उसका सोल्यूशन क्या है जो कि हम brahmakumaris में सीखते हैं, उस पर फोकस करो, तब जा कर के हम अचल अडोल रहेंगे। और बहुत बार इन सारी चीज़ों को फेस करने से हम पक्के होते जाएंगे। जब तक पक्के नहीं होंगे माया आती रहेगी। तो ये पाठ हमें सिखाया जाता है brahmakumaris में, आप भी आकर के सीखिए इसको। omshanti इसके साथ।